काफी दिनों से हम लोगों ने अपने टर्टर कैसल को नहीं देखा था तो मैंने सोचा क्यों ना हम लोग आज अपने टर्टर कैसल को देख लें और अगर देखा जाये तो हम लोगों ने अलिफेंट कैसल को भी काफी दिनों से नहीं देखा है पहले हम लोग टर्टर कैसल को देख लेते हैं उसके बाद हम लोग जाएंगे अपने एलिफेंट कैसल और मैं तो सोच लो कि इस दफ़ा अपने एलिफेंट कैसल को अपग्रेड कैसे करूंगा यहां पर तो गोड़ जिला गॉड आ चुका है लेकिन इसको देखे हम लोग को डरने की जरूरत है ने क्यों कि यार गाइस गोड़ जला गॉड को मैं खुद भी काफी दिनों से ढूंड रहा था और मज़े की बात यह हम लोग के टर्टर कैसल के बाहर आ गया है और अगर यह एक दफ़ा टर्टर कैसल के बाहर आ गया है तो फिर यह जिन्दा वापस जाएगा नहीं और लेडी हम लोग different formulas जिन में से एक तो चला गया अभी पीछे रहा गया सिर्फ ये एक और इसको तोड़ने के लिए तो और लेडी मैंने plan बना के रखा है क्योंकि हम लोग के पास गोजिरा भी है और साथ में हम लोग के पास शिन गोजिरा भी है और मुझे पता है कि मेरे दोनों के दोनों ख केस वाले एक different formula को तो तोड़ देंगे उसके बाद बच जाएगा ये गोजिरा गौड और इसको मारने के लिए मैंने त्यारी पूरी की पूरी करके रखी है मैं अपनी आर्मी का गौड यॉनिट भी बना रहा हूँ जो के आज यहां फिर कल तक ready हो सकता है हो सकता है कि मैं उसको आज ही यहां पर लेकरा हूँ मगर आगाई वो साइज में काफी जादा बड़ा है ना तो टर्टल कैसल को हम लोग को यहां से रिमूफ करना होगा तब ही वो यहां पर आएगा और जो हम लोग की आर्मी का गौड यॉनिट है यार गाईज वो काफी जादा खतनाक है वो इजिली गौर्जला गौड को भी डिफीट कर सकता है मेका गौड, थार्सकॉच, स्कुड ड्रैकन गौड, एयार बियस गौड, मिस्टर एक्स सारे के सारे यॉनिट से वो सबसे जादा खतनाक है जल्दी में आप लोग को वो भी दिखाँगा लेकिन पहले हम लोग कैसे तुमने सुना नए है कि यह लइब बेद्ल तुम्हारे साथ क्या हुता है लगता है कि लाट्स वाला बैटल तुमौल ग हो तुम भूल गयो एक वैपन तो अल्रेडी टूड़ गया है और अभी तुम मुझसे जितने की बात ना ही करो तो बहतर है लगता है कि तुम्हें गॉडियोड की पावर्स का भी तक पता नहीं है जरा पीछे मुड़के देखो हाँ पीछे मुड़के देख तो यह क्या चीज़ है अरे या करता हूं कि अंधर जाके देखता हूं कि आखर य क्या चीज़ नहीं पstop स्कांद मुझे कोई और मुझे यहां से बाहर चलते हैं मंगर मुझे इक बात समझ में नहीं आ रहा आगा है जैसे ही मैं इसके करीब जाता हूं पूरा का पूरा वर्ल कैसे बिसे में घरता हिर जा पहारे निकलेंगे और उसके बात हम लोग सैंग यह ब्लyक होल है क्या sitting और मुझे تو यह भी नहीं पता किसके अंदर कुंसी होंगी अरे यह लगी अधैuł यह मुझे तो लगते कि n PDF कि सारी कि सारी आर्मी चली जाएगी सारी कि सारी आर्मी ऐसे कैसे जाएगी सिंचन फिकर मत करतू हम लोग की आर्मी काफी जादा खतनाक है और इतने जादा खतनाक ब्लैक हॉल को डिफीट करने के लिए हम लोग को डिमय स्पैसोस की पावर्स चाहिए होगी और साथ में Fire God की पावर्स भी चाहिए हम लोगो लेकिन उससे पहले मुझे ये जानना होगा कि यार गाइज ये आखर चीज क्या है और ये करती क्या है Hell God की पावर्स तो हम लोगों ने देख के रखी है उसके पास लावा टॉनेडो है और Fire God की पावर्स भी आप लोगों ने देख के रखी होंगी वो आस्मान से आग के गोले बरसाता है काफी जादा खतना की यार गाइज Fire God और Hell God के पास बहुत पावर्स है अभी अगर ये गोड़्स लागॉड अपनी ये कोई नई पावर लेकर आ गया तो हम लोग इसी लिए इसको भी खतम कर देंगे लेकिन अभी टाइम आज चुका है गोड़्स लागॉड की इस वाले वैपन को तोड़ने का आओ होब कि यारगायज हम लोग की आर्मी हम लोग को Desipoint नहीं करेगी şamरा को Set करते हैं हम लोग यहां पर यहां से हम लोग को सब्सकराइद दिखाएदएगा आओ होब कि यारगाई घॉत गॉडजरा गॉड्स लाड आज मरेगा जाला वीक हो जाएगा फिर तो आप लोग बोल सकते हो कि हम लोग की आर्मिका थार्स कोच भी गोर्जा गॉर्ड को मार देगा बस एक दफ़ा किसी तरीके से यह वाला वैपन टूर जाए उसके बात हम लोग जीत जाएंगे लेकिना हम लोग के गोजिरा और शिंगोर्जा इ मगना तो चाहिए असंच Пड़णा के जीतने को जीतना तो चाहिए मंगर समझ में मुझे एक बात यह नहीं आ रही है कि आ這裡 स्ंड़ इस धार्स को अपनी तरफ खेंच लीगा बहर आप लीए मैं आते कि लूग यह अपनी चे नहीं लगता है कि आए और बेखना है कि हमदल लेकिन गोर्जला गौड को भी तो मरना इतना असान नहीं है नहीं यह बहुत जादा खतनाक चीज है यार वो तो मैंने अभी देखी लिया है एक सेकंड रुको मेरे पास एक ओर प्लैन है मगर एक सेकंड यह गोर्जला गौड कहां पे चला गया हम लेकिन गोर्जला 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 गोर्जल सकता हूं यार्गाइज मेरे पास एक प्लैन है तो सही मैं इन दोनों को डिफीट कर सकता हूं और लगता है कि अभी टाइम आ चुका है थोर्स कोच को बलाने का अरे हाने आहां है थोर्स कोच का हम लोगोने इतने ज्यादा देनों से देखा ही नहीं है लेकिन सिंचन अगर मैं थोर्सकोच को यहाँ पर लेकर आ गया और उसके बाद गोर्जला गॉड भी इदर आ गया तो फिर हम लोग क्या करेंगे हम लोग बाद की हम लोग बाद में देखेंगे लेकिन पहले हम लोग को इन दोनों को मरना है यार मरना तो पड़ेगा चौप इन दोनों को मरना पड़ेगा एक काम करता हूं कि थोर्सकोच को ले ही आता हूं हम लोग की आर्मी का थौर्सकोड़ तो यहां पर आगिया और मुझे पता है कि यार गाइस यह काफी जादा खतना के लेकिन अगर गोर्जिरा गोड़ यहां पर आगी तू फिर दिक्कत हो जाएगी हामेटी गोजिरा गोड को भी हापर आने दो तुम्हें क्या लगता है कि थौर्ट को जितना वीके वे किसी से डड़ जाएगा नहीं हामेटी नहीं मेरे आगे जो भी आएगा मैं उसको उसी टाइम खतम कर दूँगा हाँ वो तो ठीक है लेकिन ये सामरे गोजिरा और शिन गोड़ला खड़े में तुम इसको अकेले मार दोगे या फिर मैं साथ में डीमन टीरेस को भी लेकर आऊ नहीं डीमन टीरेस की जरुवत है और नहीं थौर्ट ड्राइगन की जरुवत है मैं तुम्हारी आर्मी का नंबर वन बॉस हूँ और आमे टीम मुझे पता है कि जब भी तुम मुझे बुलाते हो उसका मतलब यही होता है कि मसला कुछ बहुत ही बड़ा है हाना थौर्स को जब मसला तो काफी ज़ादा बड़ा है लेकिन यह दोनों के दोनों ब्लैक होल मुझे समझ में नहीं आरा कि यह क्या चीज़ है फिकर मत करो हमें टीम में इनको भी देख लूँगा लेकिन हम लोग के पास मेगलाउन भी तो है जित तो जाएगा ना क्यूंकि अगर एक दफार्श को डिफीट हो गया तो तो तुम लोग को पता है कि यह लोग के पास वापस नहीं आएगा ठीक उसी तरह में काफ़रा में हम लोग को पक्का जित्वा देगा चलो ठीक है तुम लोग बोलते हो तो मैं बैटला को स्टार्ट करता हूँ और आई होब कि यार गाई, थौर्सकॉच हम लोग को जित्वा देगा हम जर जित्वाएगा थौर्सकॉच बहुत खतना के पका हम लोग को जित्वाएगा यार धीरे धीरे ये आगे की तरफ तो जा रहा है मगर ये ब्लैक होल भी एक मिस्टरी है यार गाइस पता नहीं ये क्या करेगा लेकिन थार्सकोच ने अभी अपनी पावर्स निकाल दी और एक सेकंड में पेल दिया आवेटी टाइम देखा तुमने कितना लगा हाँ एक सेकंड में मार दिया तुमने दोनों को मारना पड़े गायर गाइस हम लोग की आर्मी के जो यूनिट से है न वो काफी जादा खतना के है और स्पेशलि हम लोग की आर्मी के बस यूनिट से आगा इनके पास तो कुछ जादा ही पावर्स हैं किसके पास कितनी पावर्द है आमेटी वो तो अभी हम लोग देखे लेंगे अभी यार गाईज ये कि दस्या आगया थौर्सकोच तुम्हें जाना होगा लेकिन या हम्दा ऐसा भी तो हो सकता है कि थौर्सकोच इसको मार दे हाँ होने को तो ये भी हो सकता है लेकिन तुम लोग ये काम करो फटा फट से यहां पर थौर्ट रैगन और डीमन टीरेक्स को लेकर आओ उसके बाद मैं देखता हूँ कि गोर्जा गौर्ड किस तरह बचता है लेकिन या हम्दा गोर्जा गौर्ड ने तो अटैक करना स्टार्ट भी कर दिया कोई बाद ने स्टार्ट करना स्टार्ट किया तो क्या हुआ अभी ये मर जाएगा क्योंकि मुझे लगता है कि यारगा इस थौर्ड स्कॉच के पास काफी जादा पावर्ज है और ये अपने अंदर से फ्लेम्स को भी निकाल रहा है लेकिन गोर्जा गौर्ड भी किससे कम कर दिया अभी बताओ क्या करोगे सिंचनो चौप मेकलान किदर है अरे या हम लोग यहां पर नहीं लेकर आए ऐसा कैसे हो सकता है यार गाइस पहली दफ़ा हिस्ट्री में पहली दफ़ा हम लोग की आर्मी के थौर्ड स्कॉच को किसी ने डिफीट की है और वह भी धोके से है लेकिन हाम्या गोड़्जा गॉर्ण की भी तो सारी के सारी हेल्थ च लिए अरगार गाइस धौर्ण को काफी ज्यादा खत्रना कह यह लेकर छाहिए अगर तो हम लोग टाम पे यहां पर तॉर्ड डाइकन और डीमन टीरेक्स को लेकर आ जाते तो फिर यह मर जाता हा रा सिंचन में शिन गोड़ुरा औ गोजिरा का क्या ही करूंगा गोड़ुरा गोड़ तो नहीं मरा ना उपर से थौर्स कोच भी मर गया मेगलोन को हम लोगों ने यहाँ पे खड़ा किया नहीं था आप क्या करेंगा तौर्स कोच हम लोग को वापस नहीं मिलने वाला है बिल्कुर सही बोला हाविटी तौर्स कोच तो कया तुमारा और तुमारा मेका गॉड भी मेरे पास है मुझे तो बहुत जादा खुशी हो रही है क्योंकि तौमारी आर्मी का बहुत ही बड़ा नुकसान हो गया गलती मेरी अपनी थी यार गाइस गोजिरा ओशिन गोड़जा को मारने के लिए मैं कोई और यूनिट लेकर आ जाता मुझे क्या बता था कि ये गोड़जरा गॉड बीच में आ जाएगा उपर से दूसरी गलती ये कि कि हम लोगो ने हँए को लाइक करो और कॉमनेट करेंके था कोई देना नेक्स वाली वीडियो के अदर हो सकता है कि में अपनी अर्मी का गाइड लेकर आ हूँ